वेलकम बच्चों, Commerce Adda247 पे आपका स्वागत है। और आज हम बहुत इंपॉर्टेंट बात करने वाले हैं, और वो बात क्या है बच्चों, आपके करियर के बारे में। और करियर में आपको चार चांद लगाने के लिए कुछ प्रोफेशनल कोर्सेज होते हैं जिनको कर लेना चाहिए। तो जो बच्चे सीएस करना चाहते हैं, कंपनी सेक्रेटरी का कोर्स करना चाहते हैं, उनके लिए ये वीडियो है। ये बच्चे अभी आप ट्वेल्थ क्लास में भी हो सकते हैं और सीएस अभी आप करने वाले हो तो उनके लिए भी ये वीडियो है। तो देखिए बेटा, आज हम बात करने वाले हैं CS Executive Entrance Test की, जिसको हम प्यार से बोलते हैं CSEET। ठीक है बेटा, इसको पहले बोलते थे हम सीएस फाउंडेशन, ये एंट्रेंस लेवल का एग्जाम होता है बेटा। तो आज हम प्रोस्पेक्टस, ऑफिशियल प्रोस्पेक्टस में बेटा देख रहे हैं, क्या देखेंगे आज हम देखेंगे बेसिकली सिलेबस क्या है, सिलेबस के बारे में पता करेंगे, पासिंग क्राइटेरिया क्या है, कितने क्वेश्चंस आते हैं, कितने मार्क्स के आते हैं, और बहुत ही क्रिस्प वीडियो रहेगी, आपको शॉर्ट में सारे आंसर्स मिल जाएंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आगे। सबसे पहले हमारे पास एलिजिबिलिटी कंडीशंस के बारे में बताया जा रहा है। एलिजिबिलिटी क्या है, a candidate passed appearing in the senior secondary, यानी टेन प्लस टू, आपके ट्वेल्थ क्लास के बारे में बात हो रही है, उसमें आप पास हो चुके हो या आप अपीयर कर रहे हो। समझ में आ रहा है बेटा? यानी आप अगर अभी अपीयर कर भी रहे हैं तो भी आप सीएस के लिए प्रिपेयर कर सकते हो, उसमें एडमिशन ले सकते हैं। ठीक है, तो सीएस में आप CSEET के लिए आप एनरोल कर सकते हैं। सभी graduate, post graduate were hitherto eligible for registration directly to CS executive program are also required to pass CSEET। तो ऑफिशियल प्रोस्पेक्टस के अकॉर्डिंग, सीएस के ऑफिशियल प्रोस्पेक्टस कहाँ मिलेगा बेटा? ये सीएस की वेबसाइट पे आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे मिल जाएगा, I C S I E D U, तो वहां पे आपको ये एज इट इज मिल जाएगा। तो वहीं से हमने ये पूरा डाटा लिया हुआ है। तो इसमें बताया कि जितने बच्चे ग्रेजुएशन कर चुके हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन कर चुके हैं, उनको भी also required to pass CSEET to become eligible for registration to executive program. Sir ये एग्जीक्यूटिव प्रोग्राम क्या होता है बेटा? ये इससे अगला लेवल है, इससे अगला लेवल है। तो आपको पासिंग क्राइटेरिया समझ में आ गया बेटा, आप ट्वेल्थ पास होने चाहिए या फिर आप अपीयर भी करें तो भी आप CSEET के लिए एनरोल कर सकते हैं। और आपने चाहे ग्रेजुएशन की हो चाहे पोस्ट ग्रेजुएशन की हो, तब भी आपको CSEET देना है। नेक्स्ट बेटा, ये क्या है? कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है। तो आपको सारे के सारे एग्जाम कंप्यूटर पे ही देने हैं। और आपके पास ये प्यारे प्यारे चार सब्जेक्ट आपको दिख रहे हैं, business communication, legal aptitude and logical reasoning, economic and business environment और करंट अफेयर्स। सर यहाँ पे कुछ और भी होता था वाइवा वो से, ठीक है, वो भी होता था, लेकिन अभी ये अपडेटेड आपको मैं सिलेबस दिखा रहा हूँ, वाइवा वो से है लेकिन इनके साथ में नहीं है। यहाँ पर बेटा आपको क्या देखने को मिलेगा, बिजनेस कम्युनिकेशन में 35 क्वेश्चंस हैं 50 मार्क्स के, Legal aptitude and logical reasoning में आपके 35 क्वेश्चंस है 50 मार्क्स के, और ऐसे ही इकोनॉमिक एंड बिजनेस एनवायरनमेंट और करंट अफेयर्स में भी 35 और 50, यहाँ पे 15 है, यहाँ पे 15 है 20 मार्क्स के, ठीक है। तो टोटल मार्क्स आपका क्या हो गया बेटा 170, और इसमें 30 मार्क्स का वाइवा वोस एक जुड़ेगा अभी, वो भी देखेंगे। तो बेटा ये आ गया वाइवा वोस। पहले ये उसी के साथ दिखाया जाता था, अब यहाँ पे अलग से इसको अलग कर दिया गया, सेपरेट कर दिया गया। The presentation and communication skill, यहाँ पे हम क्या सीख रहे हैं बेटा, प्रेजेंटेशन एंड कम्युनिकेशन स्किल सीख रहे हैं, जो कि 15 मिनट का 30 मार्क्स का क्या होने वाला है बेटा, एक टेस्ट होने वाला है आपके लिए। साइमल्टेनियसली कंडक्ट होगा विद और immediately after MCQ based CBT test. तो आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट जो अभी हमने चार सब्जेक्ट देखे, जस्ट उसके बाद या उसके साथ हो सकता है ये वाला exam. Line mode, online mode होगा, यूजिंग आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, एआई का यूज करते हुए सारे काम होंगे। रिकॉर्डेड वीडियोस के थ्रू होगा, डेजिग्नेटेड टेस्ट सेंटर पर, यानी जो भी आपका सेंटर होगा वहीं पे होने वाला है। ठीक है बच्चा, आगे देखते हैं। और वाइवा वोस से रिलेटेड अगर आपको और डिटेल में चाहिए कि सर कैसे होता है क्या होता है, तो कमेंट सेक्शन में पिन कर दीजिए आपका, ड्रॉप कर दीजिए अपना कमेंट, तो मैं उसके ऊपर वीडियो जरूर लेकर आऊंगा अगर आपकी डिमांड रही तो। फाइनल स्कोर सर बताइए, फाइनल स्कोर बेटा क्या हो गया 170 वहां पे, 30 नंबर यहाँ पे, तो 200 मार्क आपके टोटल होने वाले हैं। और पास करने के लिए, आपको पास करने के लिए हर हर सब्जेक्ट में हर सब्जेक्ट में 40% मार्क्स चाहिए, लेकिन जब टोटल करेंगे तो वो मार्क्स 50% बनने चाहिए, दैट इज एग्रीगेट. आपका एग्रीगेट टोटल जो आएगा वो बेटा 50% मार्क्स होना चाहिए, यानी 200 में से 100 नंबर होने चाहिए, 200 में से 100 नंबर होने चाहिए। लेकिन अगर हम इंडिविजुअल सब्जेक्ट्स की बात करें तो वहां पे आपको 40% चाहिए पास होने के लिए। ओके बच्चों, तो इसका मतलब क्या हुआ कि अगर आपको इंडिविजुअली किसी सब्जेक्ट में 50% से मार्क्स कम भी मिल गए तो आपको मेंटेन करना पड़ेगा दूसरे सब्जेक्ट में अच्छा स्कोर करके, ताकि आपका टोटल जब आए तो वो 50% एटलीस्ट हो। ठीक है, यहां तक कोई भी डाउट, कोई भी समस्या, आपत्ति नहीं होनी चाहिए। आगे बढ़ते हैं। एलोकेशन कैसे किया है सर? बिजनेस कम्युनिकेशन में बेटा एलोकेशन करा है, 35 क्वेश्चन हमने बताए थे 50 मार्क के, तो वो 50 मार्क कैसे हैं? 15 एमसीक्यू 2 नंबर के होंगे, 20 एमसीक्यू 1 मार्क का होगा। ठीक है, ड्यूरेशन सारे सब्जेक्ट के लिए, चारों सब्जेक्ट के लिए 120 मिनट है। 120 मिनट मतलब 2 घंटे का एग्जाम होने वाला है, 4 सब्जेक्ट होंगे। लीगल एप्टीट्यूड भी 35, इसके अंदर भी सेम 50 मार्क, 15 एमसीक्यू 2 नंबर के और 20 एमसीक्यू 1 नंबर का, और बाकी दो सब्जेक्ट अगली स्लाइड पे हैं। इकोनॉमिक एंड बिजनेस एनवायरनमेंट भी सेम ऐसा ही चलता आ रहा है। और करंट अफेयर्स में क्या है बेटा, 15 क्वेश्चंस हैं 20 मार्क के, 5 क्वेश्चन 2 मार्क के और 10 क्वेश्चन 1 मार्क का। ओके, टोटल आपके एमसीक्यू कितने हो गए बेटा 120, 120 एमसीक्यू 120 मिनट में हर हर एमसीक्यू को आपको क्या करना है बेटा, 1 मिनट में सॉल्व करना है।
दैट मीन्स एक मिनट में आपको पूरा रीड भी करना है, उसका आंसर भी सोचना है और क्लिक भी करना है। ठीक है बेटा, क्लिक भी करना है। तो टोटल मार्क्स कितने हैं? 170 मार्क्स हैं, 120 मिनट आ गए। Okay, presentation and communication skills, viva voce की बात कर रहे हैं, वेरिएबल नंबर ऑफ क्वेश्चंस, यहाँ पे अलग अलग क्वेश्चंस, अलग अलग तरह के क्वेश्चन हो सकते हैं। 30 मार्क का होगा, इसके लिए 15 मिनट आपको मिलेंगे। ठीक है बेटा, और लास्ट में एक छोटी सी लाइन लिखी है जो बहुत ही कमाल की है, आई थिंक आपको नहीं दिख रही होगी, आई थिंक सच में नहीं दिख रही, तो मैं आपको ऐसे ही बता देता हूँ बेटा, CSEET में सबसे बड़ी खुशखबरी, सबसे बड़ी खुशखबरी है बेटा, इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं है। There will be no negative marking in the CSEET। ठीक है बेटा, अब बात करते हैं बेटा, हमारे कोर्सेज भी आ चुके हैं, गर्मा गर्म बढ़िया अच्छे वाले कोर्सेज आ चुके हैं। आपको कॉमर्स की कोई भी प्रॉब्लम हो, आपको कॉमर्स अड्डा 247 पे आना है। और अगर आपको हमारे एफर्ट्स अच्छे लगते हैं, क्योंकि बच्चे आप ट्वेल्थ क्लास में हो शायद, या ट्वेल्थ क्लियर कर चुके हो, आपके लिए CUET का भी एग्जाम हम करवा रहे हैं तैयार। आपके लिए जो अगर ट्वेल्थ क्लास में हो तो आपके लिए हम क्लास ट्वेल्थ भी लेकर आ चुके हैं कॉमर्स के लिए। और बाकी बच्चों के लिए अगर आप रिकमेंड करना चाहते हो, साइंस और आर्ट्स के भी बैचेस हमारे चल रहे हैं। आपको क्या करना है बेटा, मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए आपको एक कोड यूज करना है Y double five zero, Y double five zero आपको यूज करना है, आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा। तो जितना आपको प्राइस दिख रहा है वो रिड्यूस होकर के कम हो जाएगा, और रिड्यूस होकर कम ही होता है। कैसे सेंटेंसेस हैं ये। तो ये तो हमारे कॉमर्स के ट्वेल्थ क्लास के बैचेस थे। यहाँ पर हम CUET 2022 की भी तैयारी कर रहे थे, अब 2023 के भी बैचेस शुरू हो रहे हैं बेटा। जो बच्चे CUET 2023 के लिए भी प्रिपेयर होंगे, तो सारे के सारे, सारे के सारे बच्चों के लिए है। ठीक है बेटा, अब यहाँ पे आप देख सकते हैं अगस्त के लिए हमने यहाँ पे शुरू किया था बैच, यहाँ पे हमारा कॉमर्स के लिए स्पेसिफिक बैच है और सारे बहुत सारे बैचेस है। वहां पे भी आपको क्या करना है बेटा, वाई डबल फाइव जीरो, कोई भी कोर्स आप अड्डा टू फोर सेवन डॉट कॉम या फिर अड्डा टू फोर सेवन के ऐप से अगर लेना चाहते हैं तो आप वाई डबल फाइव जीरो कोड लगा करके मैक्सिमम डिस्काउंट ले सकते हैं। आई होप आपको CS के बारे में, CSEET के बारे में एक क्रिप्स वीडियो में शॉर्ट शॉर्ट बिल्कुल एकदम शॉर्ट अच्छे से जानकारी मिल गई होगी। और हम नेक्स्ट सेशन में आप आएंगे, नेक्स्ट सेशन में आपको और बताएंगे कि आपको CS के लिए कैसे प्रिपेयर करना है, क्या होगा। बहुत सारी वीडियोस आने वाली है, सब्सक्राइब जरूर कीजिए, लाइक जरूर कीजिए अगर वीडियो अच्छी है तो, और कमेंट सेक्शन में बताइए कि आप और क्या जानना चाहते हैं CS के बारे में या अदर कोई कॉमर्स जितने भी कोर्सेज आते हैं, आपकी कोई करियर वाइज कोई प्रॉब्लम है तो वो आप बता सकते हैं। आपको सॉल्यूशन मिलेगा वीडियो के थ्रू। यूट्यूब पे हम आएंगे और आपकी प्रॉब्लम का समाधान करेंगे। बाय बाय, टेक केयर, अच्छे से पढ़ाई कीजिए, अपनी हेल्थ का ध्यान रखिए। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Take care, keep growing.